बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में दर्शकों आप सभी का। आज हम बात करेंगे पेरियार साहब की। पेरियार साहब हमारे लिए वाकई एक ऐसे चिंतक रहे हैं, एक ऐसे दार्शनिक हम कह सकते हैं जिन्होंने उस वक्त को बदला और उस वक्त लोगों के जहन से वो सारी अंधमान्यताएं, अंधविश्वास और तमाम पाखंड को निकालने के लिए उन्होंने जो एक पहल की और उसके परिणाम भी बहुत उनको मिले। और निश्चित रूप से वो आज भी प्रासंगिक हमें इसलिए नजर आते हैं क्योंकि हम देखते हैं कि जब इस सदी में जहां पर लोग पूरी तरह से अवेयर हैं और ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा एडवांस स्थिति में है हमारा समाज, और इसके बावजूद हम में से कुछ लोग जो हैं वो जब जातियों पर टिप्पणी करते हैं ट्विटर पर, और वो भी बड़ी बड़ी हस्तियों द्वारा इस प्रकार की जब टिप्पणियां आती हैं, कोई बाबा अगर इस पर टिप्पणी करता है या इन तमाम चीज़ों पर जब कोई बात होती है तो बहुत सारी बातें अब हमें लगता है कि ये भी वो समय है जहां पर एक और पेरियार की आवश्यकता है।
हमने ही राज किया इस धरा पर, हम ही सूर्यवंशी चंद्रवंशी हैं। भगवान राम और कृष्ण से लेकर के आज तक हमारा ही साम्राज्य यहां पर कायम रहा। फिर दलित आ जाते हैं। अभी एक आंदोलन चल रहा है, mulnivasi. बोला हम mulnivasi हैं, बाकी भारतवासी सब बाहर से आए हैं। फिर जहर घोलते आपस में। फिर adivasi के कुछ संगठन, फिर मुस्लिमों के कुछ संगठन, और फिर रामास्वामी पेरियार जैसे नास्तिक लोग जो ईश्वर के मानने वालों को महामूर्ख, ईश्वर के प्रचारकों को धूर्त और धर्म को जहर कहते हैं, उनका इतना जबरदस्त प्रचार हो रहा है। और सारे इस दुष्प्रचार का केंद्र होता है अपने भारत के पूर्वज ऋषि ऋषिकाओं के चरित्र का हनन करना। ऐसे में वैचारिक रूप से मैंने परसों ही मीडिया में जब बात की दिल्ली के पास गुड़गांव में, तो मैंने कहा कई तरह का आतंकवाद दुनिया में चलता है, उसमें यह वैचारिक आतंकवाद बहुत खतरनाक है।
तो बाबा रामदेव को वो हमको आतंकवादी बोल रहा है, तो वो समाज और लोगों से हमको काटना चाहता है अलग। तो हम समझ रहे हैं बाबा रामदेव हरियाणा का यादव है, शायद आप लोगों को जानकारी है या हो सकता है वो बैकवर्ड है। तो ब्राह्मण लोग सामने नहीं आ रहे, तो ये बाबा को सामने कर दिया।
यानी कि पेरियार की आवश्यकता उस जमाने से लेकर अब तक खत्म नहीं हुई है, लगातार बनी हुई है। ये एक चिंता का विषय है, क्योंकि अब तक ये सारी स्थितियां अच्छी हो जानी चाहिए थी, सामान्य हो जानी चाहिए थी। जिन आदर्श राज्य का उन्होंने सपना देखा था शायद वो अब हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी भी नहीं हुआ है। तो हम समझते हैं कि एक पेरियार के आंदोलन की आज भी प्रासंगिकता बनी हुई है। ये क्यों बनी हुई है, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर मनीषा बांगर हैं, जो कि बामसेफ और पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया की आप उपाध्यक्ष हैं। साथ ही हमारे साथ डॉक्टर रामू सिद्धार्थ जी हैं, जो कि लेखक हैं, संपादक हैं, विचारक हैं, और आज इस कार्यक्रम में आप सभी से हम इस विषय पर विचार रखेंगे। सबसे पहले रामू सिद्धार्थ जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा कि क्या कहना चाहेंगे वर्तमान परिस्थिति और ये जो उनका आंदोलन रहा है पेरियार साहब का, आज भी हम इसकी प्रासंगिकता क्यों पा रहे हैं? क्यों लग रहा है कि एक आंदोलन की फिर से आवश्यकता है और लगातार कई आंदोलन इस प्रकार के चले आ रहे हैं?
सुधीर जी, एक बात बहुत स्पष्ट समझना चाहिए पेरियार ईवी रामासामी जैसे विचारक के बारे में
जी।
कि ये भारत का दुर्भाग्य है। मैंने पिछले दिनों बहुत विस्तार से रामासामी का पिछले 4-5 सालों से अध्ययन कर रहा हूँ। ये किताब भी आपके हाथ जरूर लगी होगी बी गीता की, और कम से कम 5 सालों से मैं निरंतर पेरियार को पढ़ रहा हूँ। पेरियार अगर भारत में न पैदा हुए होते और विशेषकर बहुजन समाज में न पैदा हुए होते, और अगर पेरियार ने ब्राह्मणवाद को चुनौती देने वाले न दिए होते, आर्य श्रेष्ठता को चुनौती न दिए होते, और जो हिंदुइज्म स्वतंत्रता आंदोलन के नाम पर जो हिंदू राष्ट्रवाद का अभियान चल रहा था, पहले तिलक के नेतृत्व में फिर गांधी के नेतृत्व में, तो अगर ये न किए और वही लोग इस देश पर सत्तारूढ़ न हुए होते 47 के बाद, आजादी के बाद, तो पेरियार इस समय दुनिया के 20वीं शताब्दी के जो सर्वश्रेष्ठ उंगलियों पर आप दार्शनिक गिनते, 5-10 सर्वश्रेष्ठ दार्शनिक अगर आप 20वीं शताब्दी के अगर 4-5 गिनते तो पेरियार उसमें एक होते।
जी।
मैं बिना किसी एग्जरेशन के कह रहा हूं, बिना किसी अतिशयोक्ति के कह रहा हूं। आज आपने ये विषय रखा कि एडवांस समाज, तो मैं आपके साथ रखता हूं कि आपने जानते हो कि 1944 में उन्होंने एक लेख जिसका हम लोगों ने तो हिंदी अनुवाद किया कि भविष्य की दुनिया, आने वाली दुनिया। 1944 में तमिल में उन्होंने शीर्षक दिया था इनी वरुम उलहम, और 1944 में अरे ये बात कही है और 1980 में जाकर के उसका अंग्रेजी में अनुवाद होता है। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर पेरियार एक बहुजन नायक ना होते, ब्राह्मणवाद विरोधी आंदोलन के नेता ना होते, तो क्या उनका एक इतना इंपॉर्टेंट लेख है, भविष्य की दुनिया कैसी होनी चाहिए, ऐसी दुनिया जो थॉमस मूर और मार्क्स की भी जो कल्पना है विषय नई दुनिया की, उस कल्पना से किसी भी लेवल पर दोयम दर्जे की नहीं है, कुछ मामलों में उससे आगे भी जाती है। और 1980 में जाकर के वो अंग्रेजी में आती है, यानी तमिल दुनिया से बाहर वो करीब करीब 36 साल बाद जाती है, और हिंदी में उसको आने में और ज्यादा कम से कम 70-80 साल लग जाते हैं। सिर्फ एक ही बात की बात करें कि पेरियार कैसी दुनिया की कल्पना कर रहे हैं। एक चीज, मैंने एक लेख लिखा था, कारवां में प्रकाशित हुआ था, मैं वही शीर्षक दोहराना चाहूंगा कि आधुनिक भारत, अगर आधुनिक भारत के अगर कोई मुकम्मल आधुनिक भारत का प्रस्तावक है तो रामास्वामी पेरियार है। आधुनिक भारत की वैसी पहली प्रस्तावना ज्योतिराव फुले प्रस्तुत करते हैं, और खास करके गुलामी के जो गुलामगिरी है वो जो ब्राह्मणवाद विरोधी घोषणा पत्र के माध्यम से, लेकिन पूरे विश्व फलक पर मनुष्य जाति कैसी होना चाहिए और पूरा दुनिया कैसी होनी चाहिए, इसकी एक मुकम्मल कल्पना पेरियार इस लेख में प्रस्तुत करते हैं, जिसे भविष्य की दुनिया या आने वाली दुनिया हम कहते हैं। कोई भी समाज जो मॉडर्न समाज बनता है, एडवांस समाज किसे कहते हैं? एडवांस समाज का मतलब जो आधुनिक समाज है। आधुनिक समाज का मतलब जो तर्क आधारित हो, बौद्धिकता पर आधारित हो, वैज्ञानिकता पर आधारित हो, बुद्धिवाद पर आधारित हो, उसे हम एक एडवांस समाज कहते हैं। एडवांस समाज के चार तत्व, सामाजिक तत्व, सांस्कृतिक तत्व, आर्थिक तत्व और राजनीतिक तत्व। पेरियार एक भारत के एक ऐसे दार्शनिक हैं जो ये बताते हैं कि कोई भी समाज में विज्ञान का विकास, जिसे हम नेचुरल साइंस कहते हैं, वैज्ञानिक विकास संभव ही नहीं है जब तक का सोचने का जो नजरिया है, यानी जो वर्ल्ड आउटलुक है, वो वर्ल्ड आउटलुक अगर चेंज नहीं होता है, विश्व दृष्टिकोण अगर चेंज नहीं होता है, तो किसी समाज के अंदर वैज्ञानिक विकास, न तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होगा, न तो वैज्ञानिक आविष्कार होंगे। यानी बड़े पैमाने के वैज्ञानिक आविष्कार के लिए वैज्ञानिक दृष्टिकोण का होना जरूरी है। और ऐसा संभव नहीं है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण तो विकसित हो जाए और बड़े वैज्ञानिक आविष्कार होने लगे, लेकिन समाज सोचने का नजरिया दकियानूसी हो, यानी मध्यकालीन हो, बर्बर हो और वैज्ञानिक नजरिया। तो पेरियार कहते हैं कि जब तक भारतीयों के सोचने का नजरिया नहीं बदलेगा, दुनिया को देखने का नजरिया नहीं बदलेगा, तब तक जो भारत है वो विज्ञान में भी प्रगति नहीं करेगा, कोई बड़े वैज्ञानिक आविष्कार नहीं होंगे, यहाँ वैज्ञानिक नजरिया नहीं बनेगा। इसमें बाधाएं क्या थी? भारत जिसे एडवांस भारत कहते हैं, आधुनिक भारत कहते हैं, उसको बनाने के मार्ग की सबसे बड़ी बाधा जो पेरियार ने चिन्हित किया है वो है आर्य श्रेष्ठता। पहली है आर्य श्रेष्ठता। आर्य श्रेष्ठता को केवल पेरियार नस्ली नजरिए से न देखें। आर्य श्रेष्ठता एक नस्ल का भी मामला है, उससे ज्यादा एक वैचारिकी का मामला है। इसके स्रोत वेदों में है, जिसके स्रोत ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में है, जिसके स्रोत वाल्मीकि रामायण में है, जिसके स्रोत रामचरितमानस में है, जिसके स्रोत पुराणों में है, जिसके स्रोत गीता में है। यानी आर्य श्रेष्ठता की घोषणा वेदों से जो होती है वो गीता तक जो आती है आर्य श्रेष्ठता। दूसरा जो तत्व है, आर्य श्रेष्ठता एक नजरिया है कि कोई नस्ल है और वो भी उसमें खास करके पुरुष जो है, आर्य पुरुष इस दुनिया का सबसे सर्वश्रेष्ठ व्यक्तित्व है। इसका कोई तर्क नहीं है, इसके पीछे कोई तर्क नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है। दूसरा क्या है, ब्राह्मणों पर गैर ब्राह्मणों, गैर ब्राह्मणों पर ब्राह्मणों की श्रेष्ठता। पेरियार कहते हैं कि भारत को बौद्धिक बनाने में पहली बाधा आर्य श्रेष्ठता। आर्य श्रेष्ठता को दो रूप में देखें, ये पूरे देश के अंदर आर्य श्रेष्ठता की भावना, और दूसरा दक्षिण भारत पर उत्तर भारत की जो श्रेष्ठता है, क्योंकि उत्तर भारत आर्याव्रत है उसकी श्रेष्ठता। आज भी उत्तर भारत ही दक्षिण भारत को रूल करा है, उत्तर भारत का ही जो आर्य श्रेष्ठता का है वही नेशनलिज्म है जो आर्यलिज्म। दूसरी, ब्राह्मणों पर गैर ब्राह्मणों पर ब्राह्मणों की श्रेष्ठता। दूसरा इसका तत्व है जो भारत अबौद्धिक बनाता है, अतार्किक बनाता है, अवैज्ञानिक बनाता है। तीसरा, गैर द्विजों पर द्विजों की श्रेष्ठता। जो द्विज हैं, जो जनेऊधारी हैं, उन जनेऊधारी की गैर जनेऊधारियों पर श्रेष्ठता। लेकिन पेरियार यही नहीं रुकते हैं। पेरियार का एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व है, वो है महिलाओं पर पुरुषों की श्रेष्ठता। एक बात यहाँ स्पष्ट कर दें कि पेरियार जितने ही कट्टर तरीके से आर्य श्रेष्ठता के खिलाफ हैं, ब्राह्मण श्रेष्ठता के खिलाफ हैं, द्विजों की श्रेष्ठता के खिलाफ है, उतने ही मजबूती के साथ वो महिलाओं पर पुरुषों की श्रेष्ठता के भी पूरी तरह से खिलाफ है।
हाँ मनीषा जी, ये इसको अगर हम देखते हैं इस तरह से जब हम विचार करते हैं तो यही वो भारत है जो कहता है कि विश्वगुरु हम थे कभी और अभी भी हम विश्वगुरु हैं और विश्वगुरु कहलाने की बात कहता है। और यही वो भारत है जिसकी सोच अभी तक मध्यकालीन, जिस तरह से सिद्धार्थ जी कह रहे थे कि मध्य युग में पड़ा हुआ है सोच के मामले में, और बाकी मामले जो तकनीकी है, बहुत सारी चीजें, इसमें हम अपने आप को एडवांस कहते हैं। तो एडवांस हो जाना और एडवांस वाकई में होना या कहलाना, ये तमाम सारी जो बातें हैं, इसमें जितना डिफरेंस हम देख पा रहे हैं, इस युग में भी हम एक बार उसी अपने आप को वहीं पर पाते हैं जहां से शुरू हुए थे। क्या कारण आपको नजर आता है, कहां पर ये हमसे चूक हो रही है, कहां पर हम ये देख पा रहे हैं कि हम अपने आप को बदल क्यों नहीं पा रहे हैं? क्या इसके पीछे विद्वेष ही काफी है, या भारत की जो जाति व्यवस्था है वो ही इसका कारण है, या हम लोग बदलना ही नहीं चाहते?
देखिए, मुझे लगता है कि ये जो सवाल है आपका वो पूरी की पूरी तरह से एक बहुत व्यापक तरीके से आता है। उसका वो पूरे विश्व को, पेरियार के विश्व को समझाने के लिए और एनालाइज करने के लिए, और कहाँ हमसे चूक हो रही है, क्योंकि नेचुरली हम लोग आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं। जो चुनौतियां हमारे सामने हैं, सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक, जिसमें कि पेरियार का सबसे ज्यादा काम हुआ है, और जेंडर के मामले में महिला के ऊपर पुरुष की वर्चस्वता, उसके मामले में इन चारों एरियाज में, चारों क्षेत्रों में हम आगे बढ़ना चाहते हैं, तभी एक राष्ट्र निर्माण होगा। आधुनिक भारत तो बात की बात, तभी राष्ट्र निर्माण होगा। ये तो इस परिप्रेक्ष्य में पेरियार सेंचुरी में कहना चाहूंगी, मतलब पेरियार का जो काम है उनका वहां से जो आया है और आज तक डीके या डीएमके के माध्यम से और एक रैशनलिस्ट थॉट और रैशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के माध्यम से, और आज भी अगर पूर्व भारत, उत्तरी भारत से अगर कुछ चुनौती आती है, और आज भी हमको कई मायनों में, प्रतिनिधित्व के मायनों में, महिला शिक्षा के मायनों में, हर आधुनिक पैमाने के मायने में अगर हमको तमिलनाडु और साउथ इंडिया आगे नजर आता है, तो ये पेरियार सेंचुरी का योगदान है, जो उनके थॉट प्रोसेस का योगदान है। अब जहां तक बात है, चार चीजों में आपको मैं उसको विभाजित करना चाहूंगी। पहला है कि उनकी प्रक्रिया, पेरियार रामास्वामी की प्रक्रिया कहाँ से शुरू होती है वो हमको जानना, यही सबक होगा आज की पीढ़ी के लिए। आज जो हमको चुनौतियां मिल रही है एक बौद्धिक स्तर पर, जो बुद्धिवादी लोग अपने आप को कहते हैं उनके स्तर पर, जो राजनीतिक लोग हैं उनके स्तर पर, और जो सांस्कृतिक और सामाजिक बदलाव की बात करते हैं उनके स्तर पर, और जो सिर्फ और सिर्फ महिला के उन्नति की बात करते हैं उनके भी स्तर पर। तो उनकी सबसे ये सारे हमारे लिए लेसन्स होंगे, ये हमारे लिए ये what you call पाठ होंगे जो हमको देखने चाहिए। आज का तारीख है 17 सितंबर, उनकी पुनः तरह से हम लोग जब अपने आप को एनालाइज करते हैं तो ये पुनर्पाठ होना बहुत जरूरी है। सबसे पहले उनका जो शुरुआत होती है उनके पिताजी के वक्त से होती है, वहां से वो जो सो कॉल्ड सेक्युलर फोर्सेस है या एक व्यापक एंटी वैदिक फोर्सेस और एंटी ब्राह्मणिकल डिस्कोर्स जो शुरू होता है। अय्यथक्कम वेंकटचलैया उनके पिताजी का नाम था, और वहां उनके तरफ से वो शुरुआत पहले ही हो चुकी है। तो उनको अगर हम लोग शूद्र मानते हैं तो उन्हीं के कंटेम्प्ररी अयोध्या दास जो कि अतिशूद्र कम्युनिटी के थे, एग्जैक्टली उसी तरह से उनकी शुरुआत होती है। दोनों ही व्यक्ति ब्राह्मणत्व को पूरी तरह से रिजेक्ट करते हैं, दोनों ही व्यक्ति ब्राह्मणत्व जिस विधान के ऊपर खड़ा हुआ है उसको दोनों रिजेक्ट करते हैं, और दोनों ही व्यक्ति अयोध्या दास उनसे और भी आगे चले जाते हैं कि वो बुद्धिज्म और बुद्धिस्ट वैल्यूज और बुद्धिस्ट न्याय और बुद्धिस्ट राजनीतिक तत्व और मूल्य उसके आधार पर एक नए समाज की रचना करना चाहते हैं। ये इसी चीज को आगे लेकर जाकर जब 1925 में पेरियार रामास्वामी कांग्रेस से निकलकर, वो भी एक बहुत बड़ा स्टेप होता है, उनकी वो जो राजनीति है और उनका जो सामाजिक आंदोलन और सांस्कृतिक आंदोलन है वो सेल्फ रिस्पेक्ट या इसका मतलब सेल्फ रिलायंस तक आता है कि मूलभूत तत्व पर उभरता है। तो यहाँ पर हमारे राजनीतिक लोगों को एक पाठ है कि आपका जो आपकी राजनीति होनी चाहिए राष्ट्र निर्माण, और जिसकी चर्चा इसके पहले अभी रामू जी ने की है, उसके लिए आपकी राजनीति सेल्फ रिलायंट और सेल्फ रिस्पेक्ट की राजनीति होनी चाहिए। तब हम आगे उसको और बढ़ा लेते हैं और हम लोग उसको आर्थिक क्षेत्र में लेके जाते हैं, तो वहां पर ब्राह्मणिकल थॉट एंड प्रोसेस, और इसका मैं मतलब उनके ही इसमें Brahminical colonisation of the mind and body उन्होंने कहा है, चाहे संस्कृति के माध्यम से हो, शास्त्रों के माध्यम से हो। और उन्होंने तभी के वक्त का गांधी, टाटा और बिरला का जो नेक्सस था बनिया कैपिटलिज्म का, मतलब ब्राह्मणिकल कोलोनाइजेशन एंड बनिया कैपिटलिज्म, इन दोनों को उन्होंने मतलब माइंड बॉडी और इधर से मटेरियल एडवांसमेंट, इन तीनों को उन्होंने बहुत ज्यादा तड़ाका दिया अपने थॉट प्रोसेस से और संगठन से, और उनकी जो स्टेप थी कांग्रेस से बाजू होने की। चौथी बात हम लोग आते हैं कि महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में जो उन्होंने कुडू आरसू में लिखा है, जो उन्होंने विदुतलाई में लिखा हुआ है और जो उनके अनेक भाषण हैं, उसमें से हमको नजर आता है कि वह पूरी तरह से चूल मूल परिवर्तन, आमूलचूल परिवर्तन चाहते थे, जहां पर वो आज के परिप्रेक्ष्य में सो कॉल्ड उच्च वर्णीय उच्च शिक्षित महिलाएं फेमिनिज्म के नाम पर जो उनकी लिमिटेड बाउंड्रीज के अंतर वो एक डिस्कोर्स हमारे सामने रखती है और वह बहुजन महिलाओं को और बहुजन पुरुषों का आकलन करती है, उन्होंने सबसे पहले उनको ही सवाल किए और उनकी जो लिमिटेड एजेंसी है और कैपेसिटी है इस ब्राह्मणिकल कॉलोनाइजेशन और बनिया कैपिटलिज्म को तोड़ने के लिए और महिला के पूरे क्या कहते हैं शोषण को तोड़ने के लिए उन्होंने उनकी लिमिटेड कैपेसिटी बताई और वो पूरी की पूरी एजेंसी उन्होंने रैशनलिस्ट महिलाओं और बहुजन महिलाओं के ऊपर लाके रखी।
नहीं, मैं जो जानना चाह रहा था वो आपका बहुत आपने बढ़िया तरीके से कहा है, लेकिन एक बात है कि मैंने कहा ना कि क्या हम बदलना नहीं चाहते। बदलना नहीं चाहते से मतलब ये है कि जब उस वक्त उन्होंने कोशिश की थी, बहुत सारा कुछ परिवर्तन करने का प्रयास किया था, लोगों को समझाने का प्रयास किया था, तब भी विरोध हुआ था। आज के इस युग में भी अभी भी पेरियार का नाम लेकर लोग उनकी जो उस आंदोलन का विरोध करते हैं और कहते हैं कि वो एक नास्तिकवादी है और इस प्रकार से मतलब जो बातें कही जा रही हैं और वो भी बड़ी हस्तियों द्वारा, तो क्या मतलब हम बदलना नहीं चाहते, मतलब क्या क्या किस तरह से रहना चाहते हैं?
हाँ, तो उसके लिए मैं उन्होंने खुद ही क्या कहा है वही उसका उसमें उत्तर है।
हम्म
उन्होंने कहा है कि ये जो आप कह रहे हैं, जितना आपने अभी रिकाउंट किया है कि ये अगर हमको करना है तो दिक्कतें क्या है।
हम्म हम्म
पेरियार रामास्वामी ने कहा है कि though I have endeavoured all along to abolish caste, as far as this country is concerned, this has meant I carry out propaganda for abolition of God, religion, Shastras and the Brahmins.
hmm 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 Hmm
For caste will disappear only when these four will disappear. अब ये उसकी पूर्व शर्त है। आप जो दिक्कतें बता रहे हैं उसकी ये पूर्व शर्त है कि ये चारों चीजों को जब तक चुनौती नहीं मिलेगी तब तक एनिलेशन ऑफ कास्ट भी नहीं होने वाला है, और बहुजनों की सत्ता तो दूर की बात, और बहुजनों और फिर उसके बाद में उसमें महिलाओं का सामने आना और उनकी मुक्ति तो दूर की बात।
हम्म हम्म
आज हो क्या रहा है, हम लोग समझना किस तरह से चाहते हैं कि हम अगर कास्ट अबॉलिश करना चाहते हैं, कई लोग बोलते हैं जातिवाद के खिलाफ आंदोलन है, लेकिन अवधारणा, भगवान की अवधारणा को और खासकर ब्राह्मणिकल गॉड्स की जितनी अवधारणा उसको टच नहीं करना चाहते।
हम्म
हम जातिवाद को तो तोड़ना चाहते हैं, लेकिन ब्राह्मणों की जो एजेंसी है जिसके माध्यम से ब्राह्मणवाद बढ़ाया जाता है उनको कुछ कहना नहीं चाहते। ऑन the contrary, उनके ही हीरो और उनके ही परोपकारी करने वाले लोग ये बताना चाहते हैं कि कुछ ब्राह्मण अच्छे होते हैं। जिन आप ब्राह्मण पैदा हुआ है ब्राह्मणवाद को पैदा करने के लिए जो उसने किया, उसको बढ़ाने के लिए जो उसने किया, उसको चलता रखने के लिए तो वो कर रहा है। आप फिर से उसको बदलने की बात भी उनके हाथों में देंगे तो कैसा होगा? कैपिटलिज्म को अगर बर्बाद करना है तो कैपिटलिस्ट लोगों के हाथ में वो एजेंसी देकर कैपिटलिज्म को नहीं तड़का लगा सकते या तोड़ सकते। अगर आपको सामंतवाद को तोड़ना है तो जो फ्यूडलिस्टिक लोग हैं उनके हाथ में वो एजेंसी नहीं दे सकते। अगर ब्राह्मणवाद हम उस निष्कर्ष पे पहुंच गए हैं कि ब्राह्मणी शास्त्र और ब्राह्मणी एजेंसी और ये अवधारणाएं और खासकर उनका रिलीजन जो है वह, जिसको कि रिलीजन नहीं है, रिलीजन के माध्यम से एक कोड ऑफ कंडक्ट है, एक पुट्ठा है रूल्स एंड रेगुलेशंस का, जिसमें कि पेनल्टीज भी उन्हीं विक्टिम्स लोगों के ऊपर आती है जिसके ऊपर की यह भारी भक्कम रखा गया है, जिसको कोअर्शन और परसुएशन दोनों माध्यम से लागू किया जाता है।
हम्म
अभी हम लोग देख ही रहे हैं किस तरह से कोअर्शन मतलब जबरदस्ती या मेंटली आपके ऊपर गुलामी लाद कर, इन दोनों माध्यम से।
हम्म वाकई वाकई वाकई।
तो ये चार चीजों का चयन जिस तरह से लोग कर रहे हैं, इस वजह से नहीं हम लोग सक्सेस हो रहे हैं। दूसरी बात, इन चार चीजों को यूनिफाइड तरीके से इसको प्रॉब्लमेटिक रूट समझकर इसको डील करना पड़ेगा।
जी जी जी। कि जितनी तेजी से, या उन्होंने कहा था कि जिस तरह से वो परिवर्तन करना चाहते थे और किया भी उन्होंने, बाबा साहब ने भी उसमें बहुत सारी बातें कही थी कि जितनी तेजी से आप परिवर्तन करना चाहेंगे कि प्रतिक्रिया जो है उतनी ही तेजी से भी होगी। तो ईश्वर की अवधारणा जितनी तेजी से खत्म हो रही उतनी ही तेजी से अवधारणा बनाने के लिए, उसको स्थापित करने के लिए प्रयास भी हो रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे आप रामू जी?
सुधीर जी, एक बात बहुत साफ हम लोगों को कर लेना चाहिए। पहला सवाल जो आपका था, भारत कभी भी
हम्म हम्म
दुनिया में, भारत की कोई भी उपलब्धि दुनिया में ऐसी नहीं सराही गई है जो ब्राह्मणवाद की स्थापना के बाद हुई।
हम्म
यानी जब इस देश में वर्ण जाति व्यवस्था का मजबूत आधार बन गया है, यानी ब्राह्मणवाद पूरी तरह से स्थापित हो गया है, तो भारत के पास कोई ऐसी उपलब्धि नहीं है जिसको वह कह सके दुनिया के पैमाने पे कि ये हमारी उपलब्धि है।
हम्म हम्म
आप जानते होंगे कि अनार्य परंपरा, गैर ब्राह्मण परंपरा, बहुजन परंपरा, श्रमण परंपरा और ब्राह्मण परंपरा के बीच करीब करीब 8वीं 9वीं शताब्दी तक तीखा संघर्ष चल रहा है।
हम्म
आप जानते होंगे कि देश के 8वीं 9वीं शताब्दी तक कोई महान साम्राज्य, चाहे वो मौर्य साम्राज्य हो, चाहे वो अरे उसके पहले का बिंबिसार का साम्राज्य, पहला मगध साम्राज्य हो, चाहे उसके बाद गुप्त साम्राज्य क्यों ना हो, कोई भी साम्राज्य ऐसा नहीं है जो किसी क्षत्रिय ने कायम किया हो, जिसको हम क्षत्रिय कहते हैं, या वर्ण व्यवस्था का साम्राज्य रहा हो।
हम्म हम्म हम्म
करीब करीब 900, 800, 900, 1000 ईस्वी का समय है जब ब्राह्मणवाद इस देश में पूरी तरह स्थापित होता है, जिसे हम विश्व गुरु कहते हैं।
हम्म।
विश्व गुरु मतलब जो हमारी बड़ी उपलब्धियां हैं, जैसे सिंधु सभ्यता की हमारी उपलब्धियां, या करीब करीब बुद्ध के जन्म से और बुद्ध के बाद 600 वर्षों की करीब करीब जो हमारी उपलब्धियां हैं, नालंदा की हो, तक्षशिला को हो, शून्य के मामले में हो, फिजिक्स के मामले में हो, व्यापार के मामले में हो, दुनिया के जहाजें बनाने के मामले में हो, एक बड़ी बड़ी जहाजें बनाई गई, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के मामले में हो, राष्ट्रीय व्यापार के मामले में हो, शहरों के विकास के मामले में हो, कृषि का उत्पादकता का मामला हो, ये सारी जो परंपरा है ये अनार्य गैर ब्राह्मण बहुजन श्रमण परंपरा है। विश्व गुरु के नाम पर ब्राह्मणवाद के पास जब इस देश पर ब्राह्मणवाद कंप्लीट वर्चस्व हुआ है, उत्तर भारत में 8वीं 9वीं शताब्दी में, पश्चिम उत्तर और दक्षिण भारत में 12वीं 13वीं शताब्दी जाते जाते तक, उसके बाद की कोई उपलब्धि नहीं है भारत। वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था और उससे जुड़ी हुई प्रतिशतता के पास कहीं स्पेस ही नहीं होता है उसके पास कुछ देने के लिए। न तो वो कोई साइंस में ऐसी उसकी उपलब्धि है, न तो किसी बौद्धिक ज्ञान में उसकी कोई उपलब्धि है, न समाजशास्त्र में कोई उपलब्धि है, न गणित में उपलब्धि है, न फिजिक्स में उपलब्धि है। ये जो चरक, सुश्रुत और वेद कहते हैं, कोई वेद से लेना नहीं है, इसका कोई ब्राह्मणवाद से लेना नहीं है। ये सब गैर बहुजन ब्राह्मण बहुजन पर, जो गैर ब्राह्मण बहुजन पर रहा है उससे पैदा। तो एक और दूसरा, दुनिया में जापान ने बुद्ध धर्म या चीन में बुद्ध धर्म या अरे दुनिया के कोने में अगर भारत किस बात के लिए सराहा जाता है, वो बौद्ध की परंपरा। और बुद्ध की परंपरा का मतलब कि सब कुछ जो पेरियार कहते हैं कि कुछ भी स्थिर नहीं है, सब कुछ क्या है, गतिशील है, सब कुछ निरंतर बदल रहा है। बुद्ध स्वयं कहते हैं कि किसी बात को न मानो जो तर्क पर कसौटी पर न खरसता, कसौटी पर न उतरता हो, जो लोक कल्याण के हित में न हो।
खरा उतरता है। हम्म।
सब कुछ परिवर्तनशील है, अंतिम सत्य जैसी कोई चीज होती नहीं है। यहाँ तक अंबेडकर जब बुद्ध धर्म ग्रहण करते हैं तो कहते हैं कि कोई धर्म हम मानने को तैयार ही नहीं है जो लोकतंत्र और विज्ञान की कसौटी पर खरा न उतरता हो।
हम्म। हम्म।
तो एक बात तो यहाँ ये स्पष्ट कर लेना जरूरी है कि भारत को ब्राह्मणवाद ने, आर्य श्रेष्ठता की बात ने, या हिंदू धर्म जो आज बन गया है, इसने दुनिया को भारत ने कुछ भी नहीं दिया है।
हम्म।
एक बात बहुत स्पष्ट कर लेना जरूरी है। भारत की जो भी उपलब्धियां आज आप जान लें, दुनिया में जब भारत बदलेगा, अगर बदल गया, ब्राह्मण वर्चस्व आर्य श्रेष्ठता का भारत जो बन की जगह पर अगर बहुजन आइडियोलॉजी के आधार पर अब ये भारत बना, तो भारत में दिखाने के लिए जो दार्शनिक होंगे वो जानते कौन होंगे? फूले हैं, पेरियार हैं, अंबेडकर हैं, अच्युतानंद हैं, चंद्रिका प्रसाद जुगसु हैं, रामस्वरूप वर्मा हैं, महाराज सिंह भारती हैं, जगदेव प्रसाद हैं, मंगू राम जी हैं, नारायण गुरु हैं, अयंकल हैं। यानी 19वीं 20वीं शताब्दी ने जो महान विभूतियां पैदा, गांधी क्या देंगे? गांधी कौन सी चीज देंगे? अहिंसा की बात तो की जाती है, लेकिन देने के लिए वर्ण व्यवस्था देंगे, राम राज्य देंगे। आपसे मैं एक चीज की चर्चा करना चाहता हूं आपके सवाल से पहले कि एक आने वाली दुनिया की कल्पना की है पेरियार ने, और कैसा उसमें समाज होगा, कैसी अर्थव्यवस्था होगी, कैसे मनुष्य मनुष्य के संबंध होंगे। आप सोचिए 1946 में पेरियार कहते हैं कि ऐसी दुनिया बनेगी जिसमें एक आदमी के हिस्से 2 घंटा से अधिक काम करना नहीं है। आज जानते हैं आज का आंकड़ा क्या है? आज की दुनिया का आंकड़ा है कि अगर हर आदमी जो 18 साल से लेके 50 साल तक है, यानी शारीरिक तौर पर सक्षम है, अगर प्रत्येक व्यक्ति 2 से 2.5 घंटा काम करे तो दुनिया में इतना उत्पादन होगा कि इससे अधिक काम करने की कोई जरूरत नहीं होगी। एक उदाहरण दे रहा हूं जो पेरियार कहते हैं आने वाली दुनिया में कि इस समय 9 अरब लोगों के लिए दुनिया की आबादी करीब करीब 7 अरब समथिंग है।
नहीं पड़ेगा।
खाद्यान्न प्रोडक्शन हो रहा है 9 अरब लोगों के लिए, यानी 2 अरब अधिक लोगों के लिए खाद्यान्न प्रोडक्शन हो रहा है। उसके बावजूद भी अगर गरीबी है और उसके बावजूद भी लोग भूखे सो रहे हैं, तो मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, पेरियार लिखते हैं कि एक ऐसी दुनिया बनेगी कि जितना जो लोगों को उत्पादन की जरूरत होगी वो उत्पादन होगा। आज जितनी जरूरत है उससे ज्यादा उत्पादन हो रहा है। पेरियार इस तरह इस बात की, पेरियार ने इस मोबाइल की कल्पना की है। आप जरूर, अगर आपको हाथ ना लगा हो तो लेख जरूर पढ़िएगा। पेरियार कहते हैं कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा जिसमें तार की कोई जरूरत ही नहीं होगी और जेब में लोग रखे रहेंगे और यहाँ टोपी में लगाए रखेंगे, उससे क्या होगी, लोग आपस में बातचीत होगी। पेरियार एक ऐसी दुनिया की कल्पना कर रहे हैं। पेरियार कह रहे हैं कि एक ऐसा दुनिया आएगी, बड़ी बड़ी गाड़ियां जो चलेंगी वो पेट्रोल से नहीं चलेंगी, वो कारें बैटरी से चलेंगी और सौर ऊर्जा से चलेंगी। वो दुनिया चरितार्थ हुई दिख रही है। सामाजिक तौर पर कैसी दुनिया जाए, हम लोग सहमत हों चाहे बहुत चाहे ना सहमत हों, पेरियार कहते हैं एक ऐसी दुनिया बनेगी जिसमें शासक शासित की भी कोई जरूरत नहीं होगी। पेरियार एक विश्व राज कल्पना कर रहे हैं, इतने बड़े दार्शनिक को कह रहे हैं एक विश्व राज बनेगा जहां दुनिया में जहां जिसकी जो जरूरत होगी जिस सामान की, वो सामान दुनिया में उस जगह पहुंचेगा और कोई चीज फालतू नहीं। पेरियार एक ऐसी दुनिया की कल्पना कर रहे हैं जिसमें कह रहे हैं कोई चोरी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लिख रहे हैं जैसे गंगा के किनारे आदमी रहता है, कावेरी के किनारे रहता है, तो उतना पानी पीता है जितनी उसको जरूरत होगी।
जरूरत होती है।
उस दुनिया में कोई चोर नहीं हो, कोई बेईमान की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि सबके लिए प्रचुर होगा। वेश्यावृत्ति नाम की चीज ही नहीं होगी। स्त्री पुरुष संबंधों में किसी तरह से बाध्यता का कोई स्थान ही नहीं होगा।
मैं इधर नहीं जा रहा हूं, लेकिन आश्चर्यजनक तरीके से आप एक चीज देखे होंगे कि जितने बहुजन नायक हैं, फूले से लेके मंगूराम से लेके और वो संतराम बीए से लेके और उत्तर भारत के जितने जिज्ञासु पेरियार और नारायण गुरु अयंकाली, सब कहते हैं कि स्त्री पुरुष इक्वल है। जैसे जाति ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य नहीं होना चाहिए, उसे सब स्त्री समानता के समर्थक है। मैं आज ये कहना चाह रहा हूं, जो आपकी बात है कि आज भी भारत में एक छोटी सी बात देखिए कि आज के भारत की भी दो दृष्टियां हैं भारत को देखने की, पूरे भारत को देखने की, भारत के इतिहास को, भारत के व्यक्ति को, भारत के समाज को, भारत की आर्थिक समस्या को, भारत की राजनीतिक समस्या को, भारत की सामाजिक, एक विस्तृत दृष्टि है Brahmanical world view outlook, Brahmanical outlook, और एक है आप चाहे उसे रीजनल आउटलुक कहिए, चाहे बहुजन आउटलुक कहिए, या गैर ब्राह्मणिकल आउटलुक कहिए, या उसके साइंटिफिक आउटलुक कहिए, यानी बहुजन परंपरा का आउटलुक। आज भी पूरा भारत देश ब्राह्मणिकल आउटलुक या ब्राह्मणिकल वर्ल्ड व्यू और ब्राह्मणिकल मूल्यों परंपराओं से संचालित हो रहा है। जिस दिन ये देश गैर ब्राह्मणिकल वर्ल्ड व्यू से देखा जाना लगेगा पूरी, और वो पूरी तरह तर्क पर आधारित, वो ईश्वर की जो बात कर, आप देखिए कि अंबेडकर भी जो बुद्ध धर्म ग्रहण करते हैं उसमें ईश्वर के लिए कोई जगह नहीं है, वो धर्मों से तुलना करते हैं। और आप एक बात जानते होंगे ना कि डॉक्टर पेरियार ने बहुत प्रोत्साहित किया था अंबेडकर को और बहुत शाबाशी दी थी उनके बुद्ध धर्म ग्रहण करने पर, क्योंकि चाहे तमिलनाडु में आए थी अयोध्या अफसर हम ज्यादा बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन पेरियार कहीं हवा में नहीं पैदा हुए हैं। पेरियार की पूरी जमीन बनाई थी अयोध्या थास ने 1845 में जो पैदा होते हैं। और तमिलनाडु में बड़ा जबरदस्त मूवमेंट है, 1915 में गैर ब्राह्मणवादी घोषणा पत्र जारी हो जाता है। यानी इसका कारण क्या है, एक चीज की जरूर तरफ इशारा करना चाहूंगा कि तमिलनाडु और केरल और कुछ हद तक कर्नाटका और एक हद तक पश्चिमोत्तर भारत जो आज महाराष्ट्र है, ब्राह्मणवादी वर्चस्व बड़ा लेट में स्थापित होता है और गैर ब्राह्मणवादी जो परंपराएं हैं उनको पूरी तरह से खत्म नहीं कर पाता है। यानी जो तार्किक परंपरा वहां चल रही थी, जो वहां पर वैज्ञानिक परंपरा चल रही थी, चाहे वो बलि की जो परंपरा चल रही थी राजा बलि की, चाहे वासवन्ना की परंपरा चल रही थी, चाहे वो बुद्ध की परंपरा जो चल रही थी, वो पूरी तरह खत्म नहीं है। आर्यावर्त में पूरी तरह वो खत्म करने में सफल हो गए थे।
क्योंकि वहां मुट्ठी भर ब्राह्मण गए थे, बीच का लेयर भी नहीं बना पाए, छतरी भी नहीं बना पाए, उस तरह वैश्य भी नहीं बना पाए, यानी उस तरह से बच कायम नहीं कर पाया। यानी अनार्य परंपरा जिसे हम कहते हैं, यानी सिंधु घाटी की परंपरा जिसे कहते हैं, जिसे द्रविड़ परंपरा हम कहते हैं, वो द्रविड़ परंपरा दक्षिण भारत में और पश्चिमोत्तर में ज्यादा मजबूती से मौजूद थी। पश्चिमोत्तर मौजूदगी के दो कारण हैं, एक तो अनार्य लोगों की उपस्थिति और दूसरे दक्षिण के पास उसका होना भी एक बड़ा कारण है। उस स्थिति में अनार्य परंपरा मौजूद है, आर्य परंपरा पूरी तरह से उसे गिरफ्त नहीं कर रही है। मॉडर्नाइजेशन का एक बड़ा टूल होता है, जैसे हिंदी भाषा पर बात, पूरी हिंदी भाषा समस्या ये नहीं है कि उनका संस्कृत भाषा, पूरी हिंदी भाषा मध्य का मॉडर्न आधुनिक खड़ी बोली जो है वो पूरी तरह मध्यकालीन आइडियोलॉजी का भाग है। वो राम को केंद्र में रखता है। जितने वामपंथी आलोचक हैं वो भी राम मानस को बनाते हैं, राम को नायक बनाते हैं। राम क्या है, क्यों बात कर रहे हैं पेरियार राम पर? राम कोई ईश्वर के नाते बात नहीं कर रहे हैं वो, कि अगर किसी समाज का नायक ऐसा होगा जो वर्ण कहता हो कि विप्र धेनु सुर संत हीन लीन मनुज अवतार, जो ब्राह्मणों के हितों के लिए ही, गाय के हितों में जन्म लिया हो और कहता हो कि समम प्रिय समम उपजाए, सबसे अधिक मनुज मोहि भाए तामा भी द्विज, जो कहता हो साफ साफ कि विप्र ब्राह्मण सबसे प्रिय हैं, और जो वर्ण व्यवस्था की उल्लंघन करने के लिए शंभू की हत्या कर देता हो, जो अपनी पत्नी की अग्नि परीक्षा लेता हो और उसको जंगल में भेज देता हो और उस धरती समा गई, मतलब आत्महत्या कर ली। सच्ची रामायण जो पेरियार लिखते हैं वो कोई धार्मिक ग्रंथ की आलोचना नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं रामायण कोई रिलीजियस टेक्स्ट नहीं है, रामायण एक पॉलिटिकल टेक्स्ट है। राम कोई रिलीजियस व्यक्ति नहीं है, राम एक पॉलिटिकल नायक है और उसका उद्देश्य है आर्य श्रेष्ठता की स्थापना करना, उत्तर भारत की दक्षिण भारत पर, गैर ब्राह्मणों पर ब्राह्मणों पर, महिलाओं पर मर्दों की, द्विजों पर द्विजों की। इसके लिए रामायण रचा गया है, इसके लिए गीता रची गई है, इसके लिए वेद रहे हैं। ये कोई पॉलिटिकल टेक्स्ट नहीं है, किसी तरह से धार्मिक ग्रंथ नहीं है, किसी तरह से धार्मिक व्यक्ति नहीं है, ये सब पॉलिटिकल नायक है। और इसी अंबेडकर भी ये कहते हैं कि हिंदू धर्म कोई धर्म ही नहीं है। अंबेडकर पेरियार भी कहते हैं।
राजनीति है।
एक चीज सर और कि आप देखें, उन्हें जरूर पेरियार को पढ़ा होगा तो देखा होगा कि पेरियार ये नहीं कह रहे हैं कि सारे धर्मों को खत्म कर डालो, वो ये साफ साफ कह रहे हैं कि कोई दुनिया ऐसा धर्म नहीं होना चाहिए जो मनुष्य को छोटा बड़ा समझता हो और कहता हो कि मनुष्य छोटा बड़ा हो। कोई धर्म ऐसा नहीं होना चाहिए जो तर्क पर न कसौटी पर खड़ा हो। वो कहते हैं कोई ईश्वर रहे, ये भी मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, कहते हैं कोई ईश्वर हो, हो ईश्वर कोई मानना हो माने, लेकिन अगर कोई ऐसा ईश्वर हो जो कहता हो कि मनुष्य गैर बराबर पैदा हुआ है, कोई छोटा पैदा हुआ है, कोई बड़ा पैदा हुआ है, और वो कहता हो कि तर्क की बात ना करता हो, तो ऐसा ईश्वर की कोई जगह है, ऐसे जिसको ईश्वर मान। इसी नाते आपने देखा होगा इस्लाम पर उन्होंने समानता के तत्वों को रेखांकित किया, बुद्ध धर्म की उन्होंने भूरी भूरी प्रशंसा की है, वो ज्वाइन नहीं किए लेकिन भूरी भूरी प्रशंसा की है। जब डॉक्टर अंबेडकर ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया तो उन्होंने बड़ा लंबा पत्र लिखा है उस विषय पर उनके प्रति। तो पेरियार बेसिकली एक लॉजिकल सोसाइटी की बात कर रहे हैं, और जो आने वाली दुनिया लेख की मैं बात करूं, कहें कि इस परंपरा में जो सकारात्मक तत्व होगा, जो अच्छा तत्व होगा। मैं अंत में इस प्रश्न के उत्तर में ये कहना चाहता हूं कि अगर आर्य ब्राह्मण हिंदू द्विज मर्दों की श्रेष्ठता के स्थापित करने वाली परंपरा, धर्म ग्रंथों, मूल्यों, उनके लॉजिक सिस्टम, उनके नायकों में से कोई भी चीज लेकर के अगर आप मॉडर्न भारत बनाना चाहते हैं तो वो मॉडर्न भारत नहीं बनेगा, वो वही भारत बनेगा जो आज बना है। और इस भारत के प्रतिरोध में अगर कोई थोड़ा सा खड़ा है, अगर केरल खड़ा है, थोड़ा तमिलनाडु खड़ा है, थोड़ा थोड़ा का तमिलनाडु केरल मजबूती से खड़े हैं, तो क्यों? एकमात्र केरल एक ऐसा राज्य है जिसमें करीब करीब अनार्य परंपरा ने अपने को काफी ज्यादा मजबूत कर दिया। गैर ब्राह्मण परंपरा ने करीब करीब ब्राह्मणवादी परंपरा को पराजित कर, करीब करीब पराजित कर दिया ब्राह्मणवादी परंपरा को, क्योंकि इतना गोबर भरे हुए दिमाग से, गोबर पट्टी के वर्चस्व से, काउ बेल्ट के वर्चस्व से, और पेरियार वो व्यक्ति हैं जिसे उन्होंने गाय पट्टी को सबसे निर्णायक चुनौती दी और आधुनिक भारत के निर्माण का प्रस्ताव।
मनीषा जी, ये जो बात कही जा रही है कि जो राजनीतिक इस्तेमाल था और वो बहुत बखूबी हुआ भी, ब्राह्मणवाद जिसे राजनीति कह रहे हैं और कहा भी जा रहा, माना भी जा रहा, एक तरह से राजनीति ही है, धर्म भी राजनीति ही है, ये स्थापित हो चुका है, माना जा चुका है। पेरियार की जो दुनिया है जिसकी कल्पना उन्होंने की थी उसको हम स्वीकारते तो हैं, उस दुनिया का उपभोग भी करते हैं, उपयोग भी करते हैं, लेकिन पेरियार को पूरी तरह से नहीं स्वीकारते, पेरियार को नहीं स्वीकारते हम, मतलब अपने हिसाब से, अपने मतलब से तमाम चीजों को स्वीकारते चले जाते हैं, अपने अनुसार जो हमें उचित लगता है वो स्वीकार करते हैं। ऐसे में ब्राह्मणवाद का खात्मा क्या हो पाएगा? कि आपको लगता है कि ऐसे में जो ये राजनीति है जिसे कह रहे हैं कि धर्म भी राजनीति है, ब्राह्मणवाद भी राजनीति है, ऐसे में कैसे खत्म होगा? क्या केवल भाषणों में ब्राह्मणों को बुरा भला कहने से ही ये खत्म होगा कि आम जनता में जागरूकता, जिसे हम कह रहे हैं कि आम जनता ने भी चूज किया है तो सिर्फ अपने अनुसार चूज किया है, बाकी उसको उसने वैसा ही रहने दिया है?
देखिए, पेरियार को लेने में और पेरियार को सामने रख के राजनीति चलाने में या सामाजिक आंदोलन चलाने में लोगों को खुद को बहुत ज्यादा तराशना होगा। जो भी लेके जा रहे हैं उनको शायद उनकी खुद की जिंदगानियां लग जाए उनके पैमाने तक, और उनकी जो कसौटियां पेरियार ने रखी है उनके आंदोलन की जो है, अगर वो उसको गांठ ले, उसको ले ले तो वो मुमकिन होगा। दिक्कतें आनी जायज है, क्योंकि अमूलचूल परिवर्तन जो हर क्षेत्र में राजसत्ता और हर सत्ता के क्षेत्र में जो प्रभुत्व जिन लोगों का है उनको धक्का न देते हुए अगर आप करना चाहेंगे लेकिन तो वो मुमकिन नहीं है। लेकिन पेरियार का जैसे ही नाम आता है तो अपने आप से लॉजिक, रीजन और ब्राह्मणी सारे टोटम्स, ब्राह्मणी विजुअल सिंबल्स और डायरेक्ट फ्रंटल अटैक करना पड़ता है, और यहाँ पर लोगों को सबसे ज्यादा दिक्कत हो जाती है। जब डॉक्टर आम्बेडकर की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट मतलब उस लगभग उसी हद तक उनको लोगों को दिक्कत होती है आम्बेडकर को भी अपनाने के लिए। लेकिन वो किसी तरह से, क्योंकि उनकी पत्नी ब्राह्मण थी, या फिर ये बताने के लिए कि मनुस्मृति के वक्त में कोई सहस्त्रबुद्धे आया था कि वो कांग्रेस में गए थे। अब डॉक्टर आम्बेडकर के सोशल कॉन्टेक्स्ट और पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट को नजर न करते हुए उनका प्रचुर माध्यम से जो लिटरेचर निर्माण उन्होंने किया है और जो हिदायतें दी है, जो डायरेक्शन दी है, उसको बाजू में रख के लोग करते हैं। डॉक्टर आम्बेडकर को पूरी तरह से समझ कर नहीं करते, अपने बहुत संकीर्ण विचारों के तरह और ब्राह्मणों की और ब्राह्मणवाद की गुलामी करने के लिए और अपने आप को किसी कसौटियों में ना पड़ने का फंदा से बचने के लिए ये किया जाता है। लेकिन डॉक्टर पेरियार रामास्वामी की जो पूरी राजनीति चली है और उसके पहले बहुत बड़ा अरसा आता है जिसमें उनकी सामाजिक और सांस्कृतिक था, उन्होंने फुले साहब का आर्य अनार्य संघर्ष से लेकर द्रविडियन आइडेंटिटी निर्माण करने से उनकी शुरुआत होती है। डॉक्टर आम्बेडकर हमको 1956 में एक बुद्धिस्ट नाग और द्रविडियन पहचान अगर हमको देते हैं तो यह तमाम चीज पेरियार रामास्वामी पहले 1925 से शुरुआत करते हैं, और जिसकी शुरुआत पहले वहां पर तमिलनाडु में हुई है, वहां से शुरुआत करके बाद में राजनीति आती है और ये इस तरह से आती है। डॉक्टर आम्बेडकर तीनों चारों चीजों को लेकर आगे बढ़ते हैं और आधुनिकता को बुद्धिस्ट पीरियड से लिंक तो करते हैं, लेकिन आधुनिकता को एनलाइटनमेंट के तरीके से भी लिंक करके मॉडर्न स्ट्रक्चर, कॉन्स्टिट्यूशन के स्ट्रक्चर में ट्रांसफर ऑफ पावर्स में भी डॉक्टर आम्बेडकर उस प्रक्रिया में भी है। और उन चारों पांचों चीजों के बीच में नेविगेट करते हुए, अपनी नैया चलाते हुए वह एक राष्ट्र का निर्माण की दिशा हमको देते हैं। उतना ही लगभग, मतलब अगर दोनों ही 90-95% एक में एक से तालमेल रखते हैं, लेकिन अगर आप बोलते हैं कि दिक्कत अगर आती है तो पेरियार को अडॉप्ट करने में, कि क्योंकि उनका जो एंटी ब्राह्मणिकल स्टैंड है और एंटी ब्राह्मण की तरफ का स्टैंड है बहुत ज्यादा, उसमें कोई भी मिलावट ये नहीं कर पाए हैं, क्योंकि उन्होंने कांग्रेस का पूरी तरह से तिरस्कार करके कांग्रेस से बाहर आके बिना कांग्रेस से उन्होंने अपनी राजनीति चलाई, उन्होंने पूरे ग्रंथों को पूरी तरह से नेस्तनाबूद किया और उन्होंने सेल्फ रिलायंस की राजनीति चलाई जो कि बिना कांग्रेस के और बिना किसी इसके, तो उनको अडॉप्ट करने के लिए बहुत मुश्किल होती है। अभी आते हैं एकदम कंटेम्प्रेरी इस पे, कांशीराम जी ने इसके बावजूद उनको इंट्रोड्यूस किया नॉर्थ india में, उनको उनके बुत लगाकर, उनके विचार करके यूनिवर्सिटीज में मिस मायावती और इन्होंने राजनीतिक जो प्रयत्न हो सकते हैं उसके जरिए उन्होंने किया। आज का obc जो लड़ना चाह रहा है, आज का obc किस तरह से लड़ना चाह रहा है, मंडल कमीशन के लिए वह लड़ना चाह रहा है, लेकिन आज का obc अपने आप को पेरियार की रीजनिंग और लॉजिक के अंदर नहीं बांधना चाहता है, क्योंकि अगर बांधेगा तो तुरंत वो उनके खिलाफ हो जाएगा, जिनके लोग पार्टी में बैठे हुए हैं, इसलिए वो उसको हाथ नहीं लगाना चाहता है।
नकार दिया जाएगा।
वो obc उस चीज को हाथ नहीं लगाना चाहता है कि जिसकी वजह से उसको उनको अतिशूद्रों के साथ जाना पड़े। वह अपनी इंडिपेंडेंट चीज निर्माण करना चाहता है, लिटरेचर हो, बहुजन लिटरेचर। obc ने तो बहुजन की संकल्पना, जो व्यापक संकल्पना जिसमें शूद्र, अतिशूद्र और मुसलमान और सिख, ईसाई तमाम आइडेंटिटीज के लोग आते हैं, धार्मिक आइडेंटिटी, उसको भी संकीर्ण करके वो बहुजन सिर्फ obc तक सीमित करना चाहता है। ये जो प्रक्रियाएं हैं इससे उससे उसको दिक्कत है। क्यों obc अगर जाना चाहता है तो द्रविड़ की आइडेंटिटी लेकर क्यों नहीं जाना चाहता? क्योंकि उसको वहां पर सबसे पहले अपने आप को जोड़ना पड़ेगा संस्कृति, उस संस्कृति से जहां से मोहनजोदाड़ो हड़प्पा की संस्कृति आती है, उन नीति मूल्यों को जोड़ना पड़ेगा। तो ये जो कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में अगर कुछ करना चाहते हैं उनको दिक्कत आएगी। और यही नॉन कॉम्प्रोमाइजिंग राजनीति और सामाजिक नीति जो चलाई डॉक्टर आम्बेडकर और इन्होंने, वह उनके लिए उनको रास नहीं आएगी। तीसरी और बहुत महत्वपूर्ण बात कि वो लोगों ने क्या किया कि obc के लोगों ने जब एक तो वो बहुत दिन तक उस चीज को उत्तर भारत की बात बता रही हूँ मैं आपको, क्योंकि आज वो थोड़ा जागरूक हो रहा है। ललित सिंह यादव को जानने की कोशिश कर रहा है। ललित सिंह यादव पेरियार, पूर्व भारत के पेरियार माने जाते हैं, उनको जानने की कोशिश कर रहा है। चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु और जगदेव प्रसाद जी को लेकर जा रहा है। लेकिन फिर उनके साथ में उनको लोहियावाद भी को छोड़ना नहीं चाहते, वो उसके साथ में ब्राह्मणों को छोड़ना नहीं चाहते। वह मीडिया में बैठे ब्राह्मणों को आज भी अपना तरनहार समझते हैं। वो राजनीतिक में बैठे मनोज झा को अभी वो सोचते हैं कि राज्यसभा में जाकर वो उनकी बात पैरवी करेंगे। बीएसपी में तो वो मिश्रा परशुराम की महिमा को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं। तो दिक्कत ये है कि पेरियार को अगर लाते हैं तो वो उनको सबको उनको तजना पड़ेगा, क्योंकि पेरियार की पूर्वशर्त तो है वो। डॉक्टर आम्बेडकर को भी लाते हैं तो वो उनको तजना पड़ेगा। लेकिन आज तक का जो obc है, चाहे वो समाजवादी अपने आप को बोलता हो या रूढ़वादी बोलता हो, उन्होंने डॉक्टर आम्बेडकर को बाजू में रखा। और बाजू में रखा क्यों रखा? क्योंकि obc में और शूद्र लोगों में, गैर द्विज नॉन ब्राह्मण जो है उन लोगों में डॉक्टर आम्बेडकर को अपने जाति जो प्रेजुडिस है या जाति वर्चस्व का अहंकार है उसके जरिए उन्होंने बाजू में रखा। लेकिन दिक्कत क्या हुई कि जब उन्होंने <laughs> पेरियार को लेना चाहा तो अरे ये तो उनसे भी ज्यादा रेडिकल निकले, ये तो दिक्कत हो गई, महादिक्कत हो गई। ये तो यह अब करना नहीं चाहते और उनको उनके तो यह जो नॉन ब्राह्मणिकल कंसेंसस जो पेरियार ने और डॉक्टर आम्बेडकर ने ब्रिटिश छोड़ जाने के पहले ही एस्टेब्लिश किया था, वह नॉन ब्राह्मणिकल कंसेंसस जब तक नहीं बनता है, और वो non Brahminical consensus has to be rooted in the Dravidian identity, in Dravidian culture. ये हमारी द्रविडियन संस्कृति जो है, mulnivasi बहुजन संस्कृति जो है, जो ये बात अयोध्यादास ने कही है, जिस नाम को लेकर हम आज शर्माते हैं और बहुसंख्यक शेड्यूल कास्ट के लोग भी शर्माते हैं, mulnivasi अपने आप को नहीं कहना चाहते, वो अयोध्यादास ने कही। और अयोध्यादास के आंदोलन से पेरियार ने उसको अडॉप्ट किया और उसको तराशा और उसको द्रविडियन बनाया, उसको डॉक्टर आम्बेडकर फिर उसको नाग बनाते हैं। तो हमारे लोग जो है नाग खुद को कहना चाहते हैं, लेकिन वो द्रविडियन नहीं कहना चाहते, द्रविडियन कहना चाहते मगर mulnivasi नहीं कहना चाहते। इसका मतलब ये एक दूसरे से अलग ही रहना चाहते हैं। और यहाँ पर दिक्कतें हैं जब तक एक नॉन ब्राह्मणिकल कंसेंसस होता है। देखिए आप महाराष्ट्र में भी घुरिये अगर लिखते हैं या अगर यशवंत भावे, कौन है वो भावे, उन्होंने लिखा है, जो आकलन किया हुआ है उन्होंने नॉन ब्राह्मणिकल मूवमेंट करके ही किया।
आज हमारे आंदोलनों में नॉन ब्राह्मणिकल मूवमेंट या नॉन ब्राह्मणिकल जो नॉमेनक्लेचर है कहाँ से लुप्त हो गया है।
हम्म
हम आज हम चमार जाति के ऊपर आए, the great चमार और the great ये और the great दलित, और दलित के ऊपर आ रहे, और दलित के ऊपर आएंगे तो नेचुरली है कि बाद में तो हम लोग हरिजन तक भी पहुंच जाएंगे।
हम्म।
तो गांधी की जो संकल्पना है, क्या कहते हैं उसको, लॉजिक और रीजन के ऊपर आत्म भावना में, और क्या कहते हैं एक परीक्षण और सेल्फ कॉन्शियस, मेरा कॉन्शियस कहता है, इसलिए ये जो है दोहरी और उसको बहुत ही पेचीदा बना के प्रेजेंट करना, और फिर से मॉडल उसको महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में मॉडल उन्होंने, मैं आपको फिर से पेरियार की बात पढ़ के बताती हूँ कि उन्होंने कहा कि कुडू आरसू में फिर से वो कहते हैं कि आप मिस्टर गांधी को क्रिटिसाइज करते हुए कहा उन्होंने कि वो इन्वोक करते हैं सीता को, वो यहाँ पर आके तमिलनाडु में आके उनके लोग नालायनी और चंद्रमती और वासुकी महिलाओं को इन्वोक करते हैं, उनका रोल मॉडल, सीता का रोल मॉडल हमारे सामने रखते हैं। तो यह it is not worthy of emulation, मतलब इसकी देखा देखी और इसके इसमें से बाहर निकलना होगा। आज जो दिक्कतें लोगों को आ रही है वह इसलिए है कि वह फिर से हमारे सामने परशुराम हो, सीता हो, और उसमें से उत्पन्न रहने वाले उन्हीं के मॉडल्स। आज प्रियंका का भी अगर तुलनात्मक आकलन होता है तो उसको दुर्गा के इससे बताया जाता है। तृणमूल कांग्रेस की अभी अभी हाल ही में उसने ब्राह्मणों के लिए बहुत सारा उपलब्ध करवाया, काली को सामने ला के जाता है। तो ये रोल मॉडल्स रख के महिला का प्रताड़न या महिला की मुक्ति का कोई दारोमदार होने वाला नहीं है।
बहुत वाकई वाकई वाकई। हालांकि पेरियार को एक ही चर्चा में समेटना तो बहुत मुश्किल है, फिर भी हम इस चर्चा के जी जी जी
एक मैं आपको आखिरी में बता देना चाहूंगी कि पेरियार ने महिलाओं के इसमें वाइंड अप करना चाहूंगी कि पेरियार ने महिला के एथिक्स को लेकर पूरी तरह से अलग डिस्कोर्स रखा, उसकी सिटीजनशिप को लेकर, उसकी सिटीजनरी को लेकर, कम्युनिटी लेवल पे मतलब सामाजिक लेवल पे, मतलब फैमिली के लेवल पे, मैरिज को लेकर, शादी के संबंध को लेकर, वो कैसे कपड़े पहने, कौन से सिंबल्स वो अडॉप्ट करे ना करे, इसके ऊपर भी मैरिज को लेकर वो कहते हैं कि सिर्फ महिला ने बच्चा 10 महीने तक पेट में रखने के वजह से उसकी जो एस्पिरेशंस है कि वह आगे जाना चाहिए, कि उसके सपने होने चाहिए, कि उसने राजनीति में भाग लेना चाहिए, कि उसने पढ़ाई करनी चाहिए, कि उसने खाना अच्छा खाना चाहिए, कि उसने बाहर जाके सौंदर्य देखना चाहिए, कि उसने निसर्ग को का आनंद लेना चाहिए, वह नहीं जा सकता। वैसे ही क्योंकि 10 महीने बच्चा महिला के पेट में पैदा हुआ है, इसलिए पुरुष के मन में अनुकंपा, प्यार और गृहस्थी को आगे लेके जाने की भावना उत्पन्न ना हो, ऐसा कोई बुनियाद नहीं बन सकती। और यह इस बात से वो दर्शाते हैं कि महिला और पुरुष ने दोनों ने मैरिज में और शादीशुदा गृहस्थी इसमें दोनों ने कार्यभार पूरी तरह से संभालना चाहिए। और तभी अन्नमलाई उनकी पत्नी जो है और अन्य महिलाएं जो है नीलायनी वगैरह दूर दूर तक भ्रमण करती है और पूरे समाज में जाकर वह रैशनलिस्ट जो थॉट है और rationalist movement, self respect movement को आगे बढ़ाती है।
जी जी जी, वाकई। और अगर स्वीकार ही करना है तो पूरी तरह से स्वीकार करना होगा पेरियार को, अन्यथा हम अगर ये कहें कि पुरानी उन मान्यताओं, अंध मान्यताओं और तमाम उस पाखंड का थिगड़ा लगाकर हम सोचे कि हमने अपने आप को बदल लिया है, तो ये बदलाव उतना प्रभावी नहीं होगा। अगर बदलना है तो पूरी तरह से हर तरह से बदलने की आवश्यकता है, एकदम नया ही कुछ पहनने की आवश्यकता है। ये तब कहीं जाकर हम सही तरह से अपने आप को कह सकें कि हमने पेरियार के भारत को, जो कि सपनों का भारत था, उसमें हमने प्रवेश किया है।
बस चल रही है, कोई बात क्या हुआ?
आप दोनों ने बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर अपनी बात कही है और अपने विचारों को यहाँ पर संप्रेषित करते हुए ये प्रयास किया है कि पेरियार को लोग पूरी तरह से समझें। हालांकि विरोध अब भी जारी है, अब भी उनका
और यह कि उत्तर भारत के लिए और तमाम उत्तर भारत के लिए और पूरे देश के लिए पेरियार की बहुत ज्यादा जरूरत है।
वाकई वाकई वाकई। तो ये सच पूछा जाए तो ये सच अगर देखा जाए तो आज भी अगर पेरियार की आवश्यकता हम महसूस कर रहे हैं तो ये निश्चित रूप से हमें अपने आप को तौलना पड़ेगा, अपने आप को समझना पड़ेगा कि हम आखिर कितने बदले हैं। तो हम अपने आप को मॉडर्न चाहे जितना कह लें, लेकिन अगर हम नहीं बदल पाए हैं तो हमें फिर से बदलने के लिए वहीं से शून्य से शुरू करने की आवश्यकता है। आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
शुक्रिया।